नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PHARMAROCKS के यूट्यूब एजुकेशन चैनल में। आज हम सीखने वाले हैं पांच सबसे अच्छी NERVE PAIN की दवा के बारे में। मतलब कि जो नसों में दर्द होता है उसकी पांच सबसे अच्छी दवाइयों के बारे में हम सीखेंगे कि जिसके सिम्टम्स हम देखें तो पहला सिम्टम होता है कि तीव्र दर्द या फिर जलन होना। सेकंड, सुई चुभने जैसा दर्द का एहसास होता है। तीसरा हम देखें तो झनझनाहट होना। फिर और सोने में या फिर आराम करने में कठिनाई होना। फिर दूसरे सिम्टम्स हम देखिए तो साइटिका का जो सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि नसों में होने वाला जो दर्द है वो एक प्रॉब्लम हो सकता है। फिर पेरिफेरल न्यूरोपैथी के जो सिम्टम्स देखने को मिलते हैं और, और नसों में असहनीय दर्द होता है। तो ये सभी कंडीशंस को ट्रीट करने के लिए पांच सबसे अच्छी दवाइयाँ कौन सी है उसकी स्टडी करेंगे हम आज के लेक्चर में। तो ऐसे ही आपको सीखना है बहुत सारी दवाइयों के बारे में, तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो है वो मिल जाएगी। तो व्हाट्सएप आपको करना है 9016312020 पे। तो अब समझिए और NERVE PAIN के बारे में कि जिसको हम नसों का दर्द कहते हैं। तो ये होने के कुछ रीजन है। पहला रीज़न ये है कि आपके ब्रेन में कोई इंजरी हुई है, स्पाइनल कॉर्ड में कोई इंजरी हुई है, या फिर आपकी जो न्यूरॉन्स होती है वहाँ पे कोई इंजरी हुई है, तो वो इंजरी के कारण NERVE PAIN जो है वो हो सकता है। सेकंड रीज़न होता है कि जो हमारी नर्व्स होती है या फिर जो हमारे न्यूरॉन्स होते हैं उनको समझे कि ब्लड सप्लाई जो है वो अच्छे से नहीं हो रहा, वहाँ पे उनको ब्लड अच्छे से ना मिलने के कारण वो नसें जो होती है उनके कार्य क्षमता के ऊपर असर पड़ता है और जिसके कारण जो है वो दर्द के सेंसेशन देखने को मिलते हैं। तीसरा रीज़न हम देखें तो हैवी ड्रिंकिंग, कोई बहुत ज़्यादा अल्कोहल कंजप्शन करता है तो आगे जाके ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है NERVE PAIN का। और चौथा एक रीज़न देखें तो डेफिशिएंसी है विटामिन्स की, और उसमें स्पेशली विटामिन बी ट्वेल्व है, थायमिन जैसे जो विटामिन है उसकी आपके शरीर के अंदर कमी है तो भी ये प्रॉब्लम जो है वो हो सकता है। तो उसकी पांच सबसे बेस्ट दवाइयाँ हम देखें तो पहला है प्रेगाबालिन का ऑप्शन रहता है, सेकंड है एमिट्रिप्टिलाइन, तीसरा ऑप्शन देखें तो गाबापेंटिन, चौथा न्यूरोबियन प्लस के जो टैबलेट्स आते हैं वो, और पांचवा ऑप्शन रहता है कैप्सेसिन का। तो शुरू से देखते हैं, तो पहला है प्रेगाबालिन कि जो एक एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है, खासकर मिर्गी के दौरे में उसको यूज़ किया जाता है, पर न्यूरोपैथिक पेन में भी उसको जो है वो यूज़ किया जाता है। तो उसके हम टैबलेट्स देखें तो खासकर 75 मिलीग्राम के स्ट्रेंथ में ये टैबलेट्स अवेलेबल होते हैं। प्रिस्क्रिप्शन बेस्ड मेडिकेशंस रहती है, शेड्यूल एच की ड्रग्स होती है, मतलब कि जब भी उसको रिटेल में बेचा जाता है तो प्रिस्क्रिप्शन के साथ ही बेचा जाता है। और यहाँ पे एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देख सकते हैं प्रेगालिन 75 करके कि जो टोरेंट फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चर करते हैं। तो उसके डोज की हम बात करें तो 75 से लेकर 150 मिलीग्राम पेशेंट दिन में दो बार उसको ले सकता है और मैक्सिमम डोज रहता है 600 हंड्रेड एम जी पर डे।
अब ये दवाई कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है, जैसे कि ड्राइनेस फील होता है माउथ के अंदर और स्वेलिंग करवा सकती है शरीर में, स्लीपीनेस मतलब कि ये मेडिकेशन लेने के बाद आपको बहुत ज़्यादा नींद आ सकती है, फिर विज़न ब्लर होना, कन्फ्यूज़न में रहना, डिजीनेस या फिर वेट गेन होना, ये कुछ साइड इफेक्ट्स कर सकती है प्रेगाबालिन। सेकंड है एमिट्रिप्टिलाइन। एमिट्रिप्टिलाइन के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये एक ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेशन ड्रग है कि जो अलग अलग साइकेट्रिक डिसऑर्डर्स को भी ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है, पर तब यूज़ की जाती है कि जब वो हाई डोज में यूज़ की जाए। पर यहाँ पे जो उसका फॉर्मुलेशन हम देख रहे हैं वो टेन मिलीग्राम्स के टैबलेट है और 25 मिलीग्राम, मतलब कि उसका जो लो डोज के जो टैबलेट्स होते हैं वो नर्व पेन के इलाज में यूज़ किए जाते हैं। तो नर्व पेन के अंदर उसके जो डोज की हम बात करें तो खासकर 75 mg पर डे रहता है मैक्सिमम डोज। तो समझो कि 25 मिलीग्राम की ये जो टैबलेट यहाँ पे आप देख रहे हैं वो पेशेंट दिन में दो बार ले सकता है या फिर दिन में तीन बार मैक्सिमम खा सकता है। या फिर कोई लोअर डोज से ट्रीटमेंट स्टार्ट करता है 10 मिलीग्राम का जो है तो वो दिन में दो बार या फिर दिन में तीन बार ले सकते हैं, पर मैक्सिमम 75 mg से ज़्यादा डोज नहीं होना चाहिए पर डे के हिसाब से। उसके कुछ साइड इफेक्ट्स है जैसे कि कॉन्स्टिपेशन कुछ लोगों को हो जाती है ये मेडिकेशन लेने के बाद, नॉजिया वॉमिटिंग होना, डिजीनेस फील करना, ड्राइनेस फील होना माउथ के अंदर, फीलिंग स्लीपी मतलब कि नींद आना, कि जैसे प्रेगाबालिन के कुछ साइड इफेक्ट है उसके मिलते जुलते साइड इफेक्ट है। फिर कई बार डिफ़िकल्टी होती है यूरिनेशन में और सिर दर्द जैसा फील करता है पेशेंट एमिट्रिप्टिलाइन को लेने के बाद। तीसरा जो मेडिकेशन है वो है गाबापेंटिन। तो गाबापेंटिन एक एंटी एपिलेप्टिक ड्रग है कि जैसे प्रेगाबालिन है ऐसे ही गाबापेंटिन का जो वो यूज़ रहता है कि वो भी मिर्गी के दौरे में यूज़ कर यूज़ की जाती है कि जो एपिलेप्सी की जो हम कंडीशन कहते हैं, और ये भी न्यूरोपैथिक पेन को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। तो गाबापेंटिन जो है वो 300 मिलीग्राम में अवेलेबल होता है या फिर 100 मिलीग्राम के टैबलेट्स भी उसके अवेलेबल होते हैं। कि यहाँ पे हम एक मार्केटेड फॉर्मुलेशन उसका देख रहे हैं, गाबापिन करके जो आप देख रहे हैं तो वो 300 mg में भी अवेलेबल होता है और 100 mg में भी वो अवेलेबल है। तो उसके डोज की हम बात करें तो खासकर 300 मिलीग्राम वन से डे जितना उसका डोज रहता है और इंक्रीज किया जा सकता है 300 से लेकर 600 मिलीग्राम दिन में तीन बार जितना, बट खासकर लोअर डोज से ही उसकी ट्रीटमेंट स्टार्ट की जाती है पेशेंट्स की। उसके कुछ साइड इफेक्ट्स देखें तो उसके कारण भी ड्राइनेस फील होता है माउथ के अंदर, एडिमा मतलब कि स्वेलिंग करवा सकता है, sleepiness, blur vision, confusion, dizziness and weight gain. तो प्रेगाबालिन के जैसे ही सिमिलर साइड इफेक्ट गाबापेंटिन जो है वो करवा सकती है।
चौथा ऑप्शन बनता है न्यूरोबियन प्लस टैबलेट का, कि शुरुआत में भी हमने एक रीज़न देखा कि ये जो है वो न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट है और जो शुरुआत में जो हमने एक रीज़न देखा था नर्व पेन के लिए तो वो था बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी। तो बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी को पूरा करता है ये ये टैबलेट न्यूरोबियन प्लस, जिसके अंदर तीन विटामिन का कॉम्बिनेशन के जो आपकी न्यूरॉन्स की हेल्थीनेस के लिए ज़रूरी है। एक है मेकाबोलामाइन 750 माइक्रोग्राम जितना कि जिसको विटामिन बी ट्वेल्व कहते हैं हम, निकोटिनामाइड प्रेजेंट है 45 मिलीग्राम जितना, और तीसरा पायरिडॉक्सिन यानी कि विटामिन बी सिक्स उसके अंदर प्रेजेंट है। तो ये टैबलेट जो है वो खासकर पेशेंट दिन में एक बार ले सकता है कि समझो आप प्रेगाबालिन ले रहे हैं, कोई एमिट्रिप्टिलाइन ले रहा है या फिर कोई गाबापेंटिन ले रहा है, तो उसके साथ ये न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट्स के तौर पे पेशेंट उसको डेली खा सकता है। और ये जो है वो खासकर आप दिन में एक लेते हैं और तीस से लेकर सात दिन तक रेगुलर बेसिस पे पेशेंट उसको खा सकता है। उसके कुछ साइड इफ़ेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे कि कुछ लोगों को एलर्जी हो जाती है ये मेडिकेशन लेने के बाद, टॉक्सिसिटी हो सकती है ओवरडोज के अंदर, यूरिनेशन बढ़ जाना, नींद आना, बीटर टेस्ट जैसा फील होना माउथ के अंदर, नोजिया वॉमिटिंग या फिर स्टमक अपसेट। तो कोई ऐसे मेजर साइड इफेक्ट नहीं होते। रेगुलर बेसिस पे न्यूट्रिशनल सप्लीमेंट के तौर पे पेशेंट ये मेडिकेशन खा सकता है। अब जो हमारा पांचवा ऑप्शन है वो है कैप्सेसिन। तो कैप्सेसिन मतलब कि ऐसा एक्टिव कंस्टिट्यूएंट कि जो चिली पेपर्स मतलब कि जो हम मिर्ची कहते हैं उसका एक केमिकल कंस्टिट्यूएंट है कि जो कैप्सिकम जो हम कहते हैं। और ये जो बहुत सारे जो दर्द होते हैं, खासकर न्यूरोपैथिक पेन होते हैं या फिर जो नसों में जो दर्द होता है उसको कम करने के लिए एक एनाल्जेसिक के तौर पे यूज़ किया जाता है। तो बर्निंग पेन होता है न्यूरॉन्स के अंदर या फिर जितने भी हमने अभी जो सिम्टम्स देखे न्यूरोपैथिक दर्द के, तो सभी को ये कैप्सेसिन जो है वो ट्रीट करता है। तो उसके क्रीम्स अवेलेबल होते हैं मार्केट के अंदर कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि zero point zero twenty five percent के जो क्रीम देख रहे हैं वो डायरेक्टली पेशेंट जो है वो टॉपिकली अप्लाई करता है कि जहाँ पे न्यूरोपैथिक दर्द हो रहा है वहाँ पे ये जो है वो क्रीम डायरेक्टली लगा सकते हैं। फिर कैप्सेसिन के साथ ही आप देखो कॉम्बिनेशन में गाबापेंटिन भी है और कीटोप्रोफेन है, मिथाइल सैलिसाइलेट का ये ऑइंटमेंट देख सकते हैं कि जो एरीगाबा ऑइंटमेंट यहाँ पे आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, तो ये भी एक काफ़ी असरदार साबित होता है कि समझो कि आप डायरेक्टली कैप्सेसिन का जो क्रीम है वो आपको अवेलेबल नहीं होता या फिर वो आपको सूट नहीं होता, तो ये एक कॉम्बिनेशन भी काफ़ी यूजफुल साबित होता है न्यूरोपैथिक दर्द को कम करने के लिए। तो टैबलेट्स तो पेशेंट चलो खा रहा है, पर उसके साथ ये भी रेगुलर जो है वो लगा सकता है कि जिससे दर्द जो है वो कम हो। फिर यहाँ पे एक और कॉम्बिनेशन है डाइक्लोफेनेक का, कैप्सेसिन का एंड मिथाइल सैलिसाइलेट के साथ मेंथॉल का, कि वो भी NERVE PAIN को कम करने के लिए पेशेंट लगा सकते हैं। तो ये हो गए क्रीम्स के ऑप्शन। उसके अलावा एक अल्टरनेटिव ऑप्शन यहाँ पे हम देखें तो लिग्नोकेन एंड और प्रीलोकेन के जो क्रीम के एक लोकल एनास्थेटिक्स के तौर पे काम करते हैं कि एक्सटर्नली समझो कि बहुत ज़्यादा पेन हो रहा है और समझो कि क्रीम से भी ठीक नहीं तो उस वक्त ये लोकल एनास्थेटिक्स जो है वो काफ़ी फ़ायदेमंद और असरदार साबित होते हैं दर्द को कम करने के लिए। तो ऐसे ही डिटेल में सीखना है तो मेडिसिन कोर्स को ज्वाइन करें PHARMAROCKS के ऐप ऊपर। तो ये कोर्स में आप अलग अलग बीमारियों के बारे में सीखते हैं, उनके उपचार के बारे में सीखते हैं, उनके पीडीएफ एक्सेस कर पाते हैं, पीपीटीज वगैरह, टेस्ट वगैरह भी एक्सेस कर सकते हैं और वीडियो लेक्चर्स भी। तो study material PDF file access करने के लिए ये कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं या फिर हमें व्हाट्सएप करो आप 9016312020 पे या फिर डायरेक्टली आपको डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी। Good luck and all the best.